हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों आज एक बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो है आप लोगों के लिए, स्पेशली जैसे हम जॉब सर्च करते हैं तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा online interview हो जाए। दोस्तों what is the meaning of online interview, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। खासकर मैं टीचिंग के बारे में पहले बात करूंगा। अगर मान लीजिए कोई किसी के थ्रू या फिर डायरेक्टली आपको कॉल आती है कि ठीक है आपका फर्स्ट राउंड जो है online interview हो जाएगा। अब आप मान लीजिए पूछते हो डेट कब है, उन्होंने बोल दिया कल आपका तीन बजे इंटरव्यू होगा। एक ऑर्गेनाइजेशन ज़रूरी नहीं है, नहीं है कि आप ही शॉर्टलिस्ट हुए हैं, हो सकता है उन्होंने पांच लोगों को या दस लोगों को शॉर्टलिस्ट किया है। अब मान लीजिए आपने कहा मैं तीन बजे अवेलेबल नहीं हूँ, मैं पाँच बजे अवेलेबल हूँ, ठीक है, उन्होंने आपको पाँच बजे का टाइम दे दिया। अब मान लीजिए अगले दिन आपको कॉल आ जाती है कि पाँच बजे आपका online interview होगा। अब दोस्तों जब आपको लिंक आता है, मान लो जूम के थ्रू होगा या तो online interview या व्हाट्सएप के वीडियो कॉल के थ्रू होता है, गूगल मीट के थ्रू हो सकता है, ये तीनों एप्लीकेशंस आपके फ़ोन के अंदर होनी ज़रूरी है या लैपटॉप में। नंबर एक पॉइंट। नंबर दो पॉइंट, अब जब आपका इंटरव्यू होने जा रहा है तो आपका पूरा एक, जैसे आप तैयार होके किसी ऑर्गेनाइजेशन में, स्कूल में, ऑफिस में जाते हो, वैसे ही आप बिल्कुल अपने घर में भी एक शांत से कमरे में बिल्कुल तैयार होके बैठो। आप लगने चाहिए कि आप एक कॉम्पिटिटिव कैंडिडेट हो। First impression is the last impression. सामने जो इंटरव्यू लेने वाले हैं सबसे पहले वो आपको देख के बोले नहीं, candidate is very smart. Number दो। नंबर तीन, अब मान लीजिए आप मैथमेटिक्स टीचिंग के लिए अप्लाई किया है आपने और मैथ्स टीचिंग के लिए आपका इंटरव्यू ऑनलाइन होने जा रहा है। सबसे पहले हो सकता है वो आपसे कुछ पर्सनल चीज़ें, पर्सनल इंटरव्यू, पर्सनल इंट्रोडक्शन के लिए पूछें, वो तो आप जवाब दे देते हो, ठीक है, कोई इंग्लिश में कोई हिंदी में, वो अलग बात है। अब हो सकता है उनके साथ कोई एक्सपर्ट बैठे हैं मैथमेटिक्स के, वो आपसे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नंबर चार, दोस्तों अगर आप बिना मतलब एक रिलैक्स मोड में कि कल मेरा इंटरव्यू है, हो जाएगा देखेंगे, तो जैसे सरकारी नौकरी के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं, exam C TET C TET one, C TET two तैयारी करते हैं, उसमें टारगेट होता है कि 90 मार्क्स लेने हैं भाई जनरल में, और 89 भी आ जाए आप रिजेक्ट हो जाते हो, दोबारा पेपर देना पड़ता है अगले साल। उसी तरह से दोस्तों प्राइवेट जॉब तो बहुत ही टफ है, उनके तो पैरामीटर उससे कहीं ज़्यादा होंगे, एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होगी, प्राइवेट एजेंसी है। तो अगर आपने अपनी बुक, अपना सिलेबस अच्छी तरह से तैयार नहीं किया है और मान लीजिए आपसे वो 10 क्वेश्चन पूछते हैं लेकिन आप 6 के जवाब दे पाए, maybe you will be rejected. तो चौथा पॉइंट मतलब आपने इंटरव्यू से पहले एक दिन पहले, दो दिन पहले अच्छी तरह से अपने सिलेबस की तैयारी कर लेनी है, क्योंकि एक्सपर्ट तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा ये जानने के लिए कि आपको नॉलेज कितनी है, भले ही आप सी टेट क्वालिफाइड हो, लेकिन उस टाइम अगर आप क्वेश्चंस के आंसर नहीं दे पाए, they can reject you कि सर तो या तो तैयारी करके नहीं आए हैं या इनको नॉलेज नहीं है, अगले आगे वो बढ़ेंगे ही नहीं। लेकिन अगर मान लीजिए इस राउंड में आप ठीक निकल गए तो अगला पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट, वो आपको भी बोलना चाहिए, उससे सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं। वो क्या है दोस्तों, आप टीचिंग के लिए अप्लाई करते हो किसी भी स्कूल में, फिजिकली आप जाते हो तो मान लीजिए वो टेस्ट लेते हैं आपका, सिंपल इंटरव्यू लेते हैं, फिर टेस्ट लेते हैं। अगर टेस्ट भी ठीक है तो उसके बाद क्या करते हैं, वो आपको क्लासरूम में बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजते हैं। उसको कहते हैं क्लासरूम डेमोन्स्ट्रेशन, कि बच्चे कैसी फीडबैक दे रहे हैं। लेकिन अगर आपका online interview हो रहा है तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है कि घर बैठे ही आपका इंटरव्यू हो रहा है, आपको तो वहां जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। हो सकता है वो हंड्रेड किलोमीटर दूर था। तो अब वो इंटरव्यू का जो पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपका बोर्ड रेडी होने चाहिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे बोलते हैं, सर मेरे पास आ, सारी सुविधाएं नहीं है। दोस्तों एक तो चाहिए होता है फ़ोन, सबके पास है आज की डेट में। दूसरा, अगर आप जॉब सर्च कर रहे हो, घर बैठे आपको इतनी सहूलत मिल रही है कि ऑनलाइन ही आपकी बातचीत उस ऑर्गेनाइजेशन से हो पा रही है, तो अब दूसरा दूसरी आपके पास रिसोर्स क्या चाहिए, एक बोर्ड। आराम से वन थाउजेंड रुपीज़ तक अच्छा बोर्ड मिल जाता है, ब्लैक या ग्रीन या वाइट, वन थाउजेंड तक अच्छा इतना बड़ा बोर्ड मिल जाता है, इससे बड़ा भी मिल सकता है। और एक स्टैंड ले लिया, वो भी वन थाउजेंड मान के चलते हैं, टू थाउजेंड आपने खर्च कर दिया।
आपका बोर्ड रेडी है, क्योंकि वहाँ जाकर के आपने पढ़ाना है दोस्तों, तीन सौ पैंसठ दिन वहीं रहना है मान लीजिए। तो अब सिलेक्शन आप चाहते हो ना कि आप सिलेक्ट हो जाओ, तो उसके लिए तीन चार पैरामीटर तो आपने बिल्कुल ऑक्यूपाई बिल्कुल सही किए। जो सबसे मेन वो था टीचिंग। हो सकता है बोले सर टीच करके दिखाइए, क्या आप रेडी हो? उस टाइम अगर आप बोलते हो दोस्तों कि सर मेरे पास तो बोर्ड ही नहीं है, दोस्तों आपका इंप्रेशन खत्म वहीं वहीं कभी। आप वहाँ अगर आप ऑनलाइन में अपने ही घर से इंटरव्यू दे रहे हो तो आपके पास वो सारे आपको रिसोर्सेज रखने हैं। कल को जॉब किस लिए कर रहे हो? सर्वाइव करने के लिए, पैसे के लिए। तो बोलते हैं ना कि कुछ ज़िंदगी में बनना है तो उसके लिए एजुकेशन ज़रूरी है। तो एजुकेशन में पैसा तो लगता है शुरुआत में। बच्चों को हम प्लस टू तक पढ़ाते हैं, आगे बीए करवाते हैं, बीएससी करवाते हैं, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करवाते हैं, फिर आगे और टेक्निकल डिग्रीज करवाते हैं, नॉन टेक्निकल। पैसा लगता है ना। उसके बाद हमें एक अच्छी जॉब मिलती है तो हमारा एक तो ज़िंदगी बन जाती है, जिसको बोलते हैं पढ़ लिख के ज़िंदगी बन जाती है। तो हमें रिसोर्सेज तो रखने पड़ेंगे। अगर हम इंटरव्यू में ये बोलेंगे कि हमारे पास ये रिसोर्स नहीं है, वो रिसोर्स नहीं है, तो आप तो खुद ही समझ लीजिए कि वो रिजेक्शन के लिए आपने खुद अपने आप को प्रॉब्लमेटिक प्रॉब्लम में डाल दिया। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। एक बोर्ड और एक स्टैंड ले लीजिए, मान लीजिए स्टैंड ओपन किया, बोर्ड लगाया, पीछे किस उसके अपने टीचिंग एड अपने पास रखी, चौक मार्कर आपके हाथ में होना चाहिए, बुक आपके पास होनी चाहिए। मान लीजिए हो सकता है कि वो online interview के दौरान आपकी टीचिंग देखना ना चाहते हो, लेकिन अगर आपके पास ये रिसोर्सेज पहले से लगे होंगे तो एकदम से आप उठेंगे कि सर मैं पढ़ा के दिखा सकता हूँ आपको। थोड़ी सी दूरी पे आप बोर्ड को रखिए और इतनी ही दूरी पे कैमरा को रखिए। जब आप पढ़ाने लगोगे तो आपके वो स्टाइल ऑफ टीचिंग, आपके कॉन्फिडेंस लेवल को चेक करेंगे कि नहीं, टीचर इज गुड. दोस्तों आपके आ, मतलब विश्वास मानिए मेरा कि आपकी सिलेक्शन ऑनलाइन ही हो जाएगी। लेकिन अगर आप जॉब भी चाहते हो और आप पूरी तरह से अपडेट नहीं हो तो इस तो दोस्तों किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को फिर दोष देना गलत है कि इनको शायद कैंडिडेट की ज़रूरत ही नहीं थी। आपको ये सोचना भी ज़रूरी है कि मेरे अंदर कोई कमी थी क्या, तो मुझे अपडेट कर लेना चाहिए। हो सकता है इस ऑर्गेनाइजेशन से नहीं तो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से आपको इस तरह की दिक्कत ज़िंदगी में आ सकती है। तो online interview में number one, dress code should be perfect. Number two, communication should be soft and to the point. Number three, knowledge means तैयारी पूरी आपकी होनी चाहिए। नंबर चार, रिसोर्सेज आपके पास होने चाहिए। नंबर पाँच, डेमोन्स्ट्रेशन की तैयारी, वो डेमो लें ना लें, आपकी तरफ से तैयारी होनी चाहिए। तो आपके online interview परफेक्ट जा सकता है और आपकी सिलेक्शन आसानी से हो सकती है।
आज के वीडियो का मकसद यही था कि आपकी जॉब लगे, लेकिन क्या-क्या हमारे अंदर कमियां रह जाती हैं वो मेरा बताना आपको मकसद था। कोई बात आपको बुरी लगी हो, चुभ गई हो, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। जस्ट आप लोगों की भलाई के लिए, आप लोगों के फ़ायदे के लिए, आप लोगों को गाइड करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। और ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, हो सकता है किसी के साथ हुई हो और मुझे लगा कि मैं यहाँ वीडियो के ज़रिए आपको बताऊँ कि आपके साथ ना हो पाए। जय हिंद, नमस्कार।